कुछ दिन पहले कश्मीर में एक युगक को जीब के बोनिट पर बांध कर सेना ने घुमाया था इस बात की ट्वीट उमर अब्दुल्ला ने की थी जिसके बाद इस मुद्दे ने काफी तूल पकड़ लिया था लेकिन अब इस मुद्दे पर एक और ट्वीट आ गया है फिल्म अभी नेता और पदमश्री से सम्भानत परेश रावल ने कहा है कि सेना की जीब से पत्थरबास को बादने की जगह अरुन्धती राय को बांध दिया जाए बॉलवुट के पॉपलर एक्टर रावल ने ट्वीट कर ऐसा कहा है परेश रावल बीजेपी से लोगसभास सांसत भी है अरुन्धती राय प्रसिद्ध लेकी का है और कश्मीर पर अपनी अलग राय रखने के लिए जानी जाती है इस ट्वीट के बाद कई लोगों ने ट्वीटर पर इसका विरोध भी किया और अपनी निजी राय भी रखी कुछ मीडिया रिपोर्ट्स के मताबिक हाल ही में अरुन्धती राय ने कहा था भारत कश्मीर में अगर साथ से सत्तर लाग सैनिक भी तैनात कर दे तब भी कश्मीर में अपना लक्ष नहीं पा सकता आपको बता दें कि पिशले दिनों जम्म कश्मीर में आर्मी की जीब से एक शक्स को बांद कर घुमाने का मामला सामने आया था तमाम संगठनों ने इसे मानवधिकारों का हनन बताया था प्रशासन ने इसकी जाच के आदेश भी दिये थे पदमश्री परेश रावल अपनी एक्टिंग के लिए नैशनल अवार्ड भी जी चुके है ट्विटर पर उनके दो लाग से कुछ अधिक फॉलोवर्स भी है 4,600 से अधिक लोगों ने उनके ट्वीट को पसंद किया है NMF News के रिपोर्ट